नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सत्यकाम और स्वागत है आप सभी का Indian Law School पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपके पास इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं Central Pollution Control Board यानी कि CPCB में आई हुई Assistant Law Officer की वैकेंसी के बारे में। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वैकेंसी पहली बार आई है। इसके पहले यहाँ पर Law ऑफिसर्स की, सीनियर Law ऑफिसर्स की जो वैकेंसीज होती थी वो डिपुटेशन बेसिस पे होती थी या फिर वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस पे Advocate से ली जाती थी। पहली बार यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पिछले कई सालों में यहाँ पर पहली बार Assistant Law Officer की वैकेंसी आई है। आप यहाँ देख सकते हैं Assistant Law Officer level seven in the pay matrix rupees forty four thousand nine hundred to one lakh forty four thousand four hundred. S C के लिए यहाँ पर यहाँ पर एक वैकेंसी है, ओबीसी के लिए एक है और ईडब्ल्यूएस के लिए भी एक है, अनरिजर्व कैटेगरी के लिए तीन है। टोटल छः वैकेंसीज यहाँ पर हैं। आपकी मैक्सिमम एज लिमिट है वो तीस ईयर है और ये एज लिमिट application के अप्लाई करने की लास्ट डेट को काउंट होगी, यानी कि अगर उस तक आप तीस साल के हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। और भी कई पोस्ट की वैकेंसी आई है, बट यहाँ पर हमको Law से मतलब है, तो Law के लिए आपको टोटल छः वैकेंसीज यहाँ पर अवेलेबल हैं। जनरल कैटेगरी के लिए तीन, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एस एससी के लिए एक। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मेंशन है कि आप CPCB की वेबसाइट पर जाकर W W W dot C P C B dot N I C dot in यहाँ पर जाकर इसके लिए detail advertisement, eligibility criteria, exam process, इन सब के बारे में आप देख सकते हैं। तो आपको हम ले चलते हैं वेबसाइट पर, लेकिन वेबसाइट पर चलने से पहले आप इसका एडवर्टीजमेंट नंबर ध्यान से देख लीजिए। Advertisement number zero two oblique two thousand twenty two admin R, ये हमें जाकर वहां पर देखना है वेबसाइट पर। यहाँ पर आ गए हैं हम Central Pollution Control Board की वेबसाइट पर। यहाँ पर आप देखेंगे एक कॉलम बना हुआ है Jobs. यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी ये विंडो खुल जाएगी जिसपे करंट Jobs का अपडेट है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जाएंगे आप तो यहाँ पर आपको लास्ट वैकेंसी जो है 10 नवंबर 2022 की है, लेकिन इससे घबराना नहीं है। आप यहाँ पर देखिए राइट साइड में एक कॉर्नर है, इसलिए मैंने आपको एडवर्टीजमेंट नंबर वो दिखाया था कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेंशन है कि link to recruitment portal for advertisement number zero two oblique two thousand twenty two will be starting shortly, यानी कि शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हो गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी हो गया है। अभी डिटेल्ड नोटिफिकेशन और यहाँ पे वेब पोर्टल पर अप्लाई करने के लिए लिंक वो अभी अपडेट नहीं की गई है, बहुत जल्दी ही वो अपडेट की जाएगी। ये अच्छा मौका है बहुत सारे लोगों के लिए जो जुडिशरी के एग्जाम के लिए उतना इंटरेस्टेड नहीं है। ये ऑल India लेवल की Job है, आप इसको यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही ये लिंक पोर्टल एक्टिव हो जाएगा, मैं अगले वीडियो में आपको एक डिटेल्ड वीडियो बनाकर शेयर कर दूंगा कि क्या एडवर्टीजमेंट में क्राइटेरिया और क्या है और सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है।
साथियों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि नई वीडियो की अपडेट आपको तुरंत प्राप्त हो जाए। शुक्रिया।